जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आज हम सुनेंगे कार्तिक मास महात्म्य के सत्रहवें अध्याय की कथा। बोलिए विष्णु भगवान की जय हो। नारद जी कहते हैं, उस समय शिवजी के गण प्रबल थे। उन्होंने जलंधर के शुंभ निशुंभ और महाअसुर कालनेमी आदि को पराजित कर दिया। यह देखकर सागर पुत्र जलंधर एक विशाल रथ पर चढ़कर, जिस पर की एक लंबी पताका लगी हुई थी, युद्ध भूमि में आया। इधर जय और शील नामक शंकर जी के गण भी युद्ध में तत्पर होकर गरजने लगे। इस प्रकार दोनों सेनाओं के हाथी, घोड़े, शंख, भेरी और दोनों ओर के सिंहनाद से धरती व्याकुल हो गई। जलंधर ने कुहरे के समान असंख्य बाणों को फेंककर पृथ्वी से आकाश तक व्याप्त कर दिया और नंदी को पांच, गणेश को पांच, वीरभद्र को एक साथ बीस बाण मारकर उनके शरीर को छेद दिया। मेघ के समान गर्जना करने लगा। यह देखकर कार्तिकेय जी ने भी जलंधर को अपनी शक्ति उठाकर मारी और घोर गर्जन किया, जिसके आघात से वह मूर्छित होकर पृथ्वी पर गिर पड़ा। पर वह शीघ्र ही उठ खड़ा हुआ और क्रोधाविष्ट होकर कार्तिकेय भगवान पर अपनी गदा से प्रहार करने लगा। ब्रह्मा जी के वरदान की सफलता के लिए शंकर पुत्र कार्तिकेय पृथ्वी पर सो गए। गणेश जी भी गदा के प्रहार से व्याकुल होकर धरती पर गिर पड़े। नंदी भी व्याकुल होकर गदा प्रहार से पृथ्वी पर गिर पड़े। फिर दैत्यों ने हाथ में परिध ले शीघ्र ही वीरभद्र को भी पृथ्वी पर गिरा दिया। वीरभद्र को पृथ्वी पर गिरा देखकर शंकर जी के गण चिल्लाते हुए संग्राम भूमि छोड़कर बड़े वेग से भाग निकले। वे भागे हुए गण शीघ्र ही भगवान शिव के पास आ गए और व्याकुलता से युद्ध का सब समाचार उन्हें कह सुनाया। लीलाधारी भगवान ने सबको अभय देकर सबका संतोष वर्धन किया। यहाँ पर कार्तिक मास महात्म्य के सत्रहवें अध्याय की कथा समाप्त होती है। बोलिए विष्णु भगवान की जय हो। कार्तिक मास में सुनी जाने वाली पोपा बाई की कहानी। किसी गांव में एक पोपा बाई रहती थी। नियम व्रत बहुत करती थी, बहुत दान पुण्य करती थी। एक दिन अपने भाई भाभी से कहने लगी कि मैं कभी शादी नहीं करूंगी, मेरी झोपड़ी गांव के बाहर बनवा दो। और गांव की स्त्रियों से कहने लगी कि आप अपनी गायें और बछड़े मेरे यहाँ चरने को भेज दिया करो, बचा कुचा भोजन मुझे भेज दिया करो। एक दिन की बात है, नगर का राजा शिकार खेलने जंगल में गया हुआ था। जंगल में झोपड़ी देखकर वहीं पर रुक गया। सोचने लगा कि इस झोपड़ी में इतने घने जंगल में कौन रहता है। उसने झोपड़ी का दरवाजा खटखटाया। अंदर से कोई आवाज नहीं आई तो वह बार बार दरवाजा खटखटाने लगा। तब अंदर से पोपाबाई ने पूछा कि कौन है जो मेरे द्वार पर आवाज दे रहा है। तब राजा ने कहा कि मैं इस नगर का राजा हूँ। तब वह कहने लगी कि चले जाओ, मैं किसी पराये पुरुष का मुंह नहीं देखती। तब वो बोला कि नहीं, दरवाजा खोल, मैं तो तेरे साथ विवाह करूंगा। तब पोपाबाई ने कहा कि जहां से आए हो वहीं चले जाओ, मैंने कहा ना, मैं पराये पुरुष का मुंह भी नहीं देखती।
तब राजा जबरदस्ती पोपाबाई को उठाकर ले जाने लगा। रास्ते में पोपाबाई ने राजा को शाप दे दिया कि उसका सारा राजपाट नष्ट हो जाए। जब वह अपने नगर में पहुंचा, तब उसने देखा कि उसका सारा राज्य नष्ट हुआ पड़ा है। तो रानियां कहने लगी कि इसको आप जहां से लाए हो वहीं वापस छोड़ आओ। जब राजा पोपाबाई को छोड़ने जाने लगा, तब रास्ते में पाप की नदी आई। राजा उस पाप की नदी में डूब गया। पोपाबाई धर्मराज जी के पास पहुंची तो धर्मराज जी ने पोपाबाई को स्वर्ग का राज दे दिया। एक बार एक सेठ सेठानी मृत्युलोक से स्वर्गलोक में गए। प्रवेश करने के लिए स्वर्ग का द्वार बंद देखकर उन्होंने धर्मराज जी से द्वार खोलने की प्रार्थना की। तब धर्मराज जी कहने लगे कि मैं इस द्वार को नहीं खोल सकता हूँ, इस द्वार पर तो पोपाबाई का राज है। तब सेठ सेठानी ने कहा कि हम तो पोपाबाई को नहीं जानते। धर्मराज जी कहने लगे कि सात दिन तक मृत्युलोक में वापस जाओ, वहां जाकर आठ खोपरे में राई भरकर पांच कपड़े ऊपर रखकर कहानी सुनो और उद्यापन करो और कहो कि राज है पोपाबाई का, लेखा लेगी राई राई का। इस तरह कहानी कहकर उद्यापन करके तभी आपको स्वर्ग के द्वार खुले मिलेंगे। बोलिए पोपाबाई की जय हो। अब सुनते हैं दुख दरिद्र मिटाने वाली, घर में लक्ष्मी का वास कर देने वाली लक्ष्मी जी की कहानी। बोलिए लक्ष्मी माता की जय हो। किसी नगर में हरिदास नाम के एक ब्राह्मण रहते थे। हरिदास भगवान विष्णु के भक्त थे। रोज सुबह उठते, मंदिर जाते और भगवान विष्णु की पूजा करते, भागवत कथा करते। एक दिन की बात है, हरिदास ब्राह्मण सुबह सवेरे पूजा करके अपने घर की तरफ आ रहे थे। तब रास्ते में लक्ष्मी जी और उनकी बहन अलक्ष्मी की नजर उन ब्राह्मण पर पड़ी। लक्ष्मी जी अपनी बहन से कहती हैं कि देखो, मैं अब इस ब्राह्मण के जीवन में प्रवेश करने जा रही हूँ। मेरे प्रवेश करते ही इसके जीवन से निकल जाना। ये बेचारा बहुत गरीब है, भगवान विष्णु की बहुत पूजा करता है, इसीलिए मैं इसकी सहायता करना चाहती हूँ। यह सब बातें सुनकर तो अलक्ष्मी को बड़ा क्रोध आया और कहने लगी कि नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। तब दोनों बहनों लक्ष्मी और अलक्ष्मी में तय हुआ कि दोनों अपना अपना प्रभाव दिखाएंगे। जिसका प्रभाव ज्यादा होगा, जो श्रेष्ठ होगी, वही हरिदास के जीवन में रह जाएगी। हरिदास जी हरि कीर्तन करते हुए जा रहे थे। पहले लक्ष्मी जी ने उन पर अपना प्रभाव दिखाया और हरिदास जी के रास्ते में सोने से सोने की मोहरों से भरा हुआ एक बांस रख दिया। हरिदास जी की नजर उस बांस पर गई। उन्होंने बांस उठा लिया और सोचा, इसे अपने घर ले चलता हूँ, किसी काम ही आ जाएगा। बांस को लेकर वह अपने घर की तरफ चल दिए। अभी थोड़ी ही दूर पहुंचे थे कि रास्ते में एक लड़का उन्हें मिला। ब्राह्मण जी के हाथ में बांस को देखकर लड़का कहने लगा, पंडित जी, मुझे मेरी चारपाई के लिए एक ऐसा ही बांस चाहिए था, बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। आपने कहाँ से खरीदा मुझे बता दो, मैं भी ले आऊंगा।
लड़के की बातें सुनकर हरिदास जी बोले, बेटे, मैंने इसे नहीं खरीदा है, मुझे तो रास्ते में पड़ा मिला है, यदि तुम्हें इसकी जरूरत है तो तुम ले जाओ। लड़का कहने लगा, ऐसे नहीं लूंगा, आप ये एक रुपया मुझसे ले लो और बांस मुझे दे दो। हरिदास जी तो खुश हो गए। उन्होंने एक रुपया लिया और लड़के को बांस दे दिया और उस रुपये को अपनी पूजा की थाली में रख लिया। अपने घर की तरफ आगे बढ़े तो लक्ष्मी जी और अलक्ष्मी दोनों यह लीला खड़ी देख रही थी। अलक्ष्मी कहने लगी, देखो लक्ष्मी, तुम्हारी इतनी सारी मोहरें मात्र एक रुपये में बिक गई। अब मेरे प्रभाव देखो, मेरे प्रभाव से तो यह एक रुपया भी तुम्हारे भक्त के पास नहीं टिकेगा। अभी हरिदास जी कुछ दूर आगे ही चले थे कि तालाब के किनारे उन्हें बड़े सुंदर सुंदर फूल दिखाई दिए। उन्होंने सोचा, फूल तोड़ लेता हूँ, भगवान की पूजा में काम आएंगे। फूल तोड़ने के लिए पूजा की थाली एक तरफ रख दी। हरिदास जी फूल तोड़ने लगे। तभी खेलते खेलते एक बालक वहां पर आया। उसने थाली में रुपया रखा देखा, उसे लालच आ गया। उसने रुपया उठाया और वहां से भाग गया। हरिदास जी को तो इस बात का पता भी नहीं चला। फूल तोड़कर आगे जाने लगे तो उन्हें वह लड़का जिसे उन्होंने अपना बांस दिया था आता हुआ दिखाई दिया। आकर वह हरिदास जी से कहने लगा, पंडित जी, यह बांस आप वापस ले लो, मेरी चारपाई में पूरा नहीं आया है, मेरा रुपया मुझे वापस कर दो। हरिदास जी ने बांस तो ले लिया, लेकिन रुपया वापस करने के लिए जैसे ही वो थाली में ढूंढने लगे तो देखा थाली में रुपया है ही नहीं, क्योंकि हरिदास जी को तो पता ही नहीं था कि रुपया चोरी हो गया है। तब वह कहने लगे कि मुझे नहीं पता तुम्हारा वह रुपया कहाँ चला गया, लगता है कहीं गिर गया है। मेरे साथ मेरे घर चलो, मैं तुम्हें वहां से रुपया दे दूंगा, इस समय तो मेरे पास रुपया नहीं है। तब वह लड़का बोला, कोई बात नहीं, मैं शाम को आपके घर आ जाऊंगा और रुपया लेकर चला जाऊंगा। ऐसा कहकर वह लड़का चला गया और मोहरों से भरा हुआ बांस फिर से हरिदास जी के पास आ गया। यह देखकर लक्ष्मी जी मुस्कुराने लगी। यह देखकर अलक्ष्मी को बड़ा क्रोध आया और वह लक्ष्मी जी से कहने लगी, ज्यादा मुस्कुराने की जरूरत नहीं है, अभी आगे देखो मैं क्या करती हूँ। हरिदास जी आगे चले। तभी एक चरवाहा उन्हें रास्ते में मिला और कहने लगा कि ब्राह्मण देव, मेरा बेटा आपकी थाली से रुपया उठाकर ले गया था, इसे वापस ले लो और उसे क्षमा कर दो। ऐसा कहकर उसने हरिदास को वह रुपया भी लौटा दिया। रुपया पाकर हरिदास जी फिर उस लड़के के पास गए जिसके पास से उन्होंने बांस लिया था। रुपया लौटाकर अपने घर की तरफ जाने लगे।
अब हरिदास जी के एक हाथ में पूजा की थाली और दूसरे हाथ में मोहरों से भरा हुआ बांस था। लक्ष्मी जी का प्रभाव ज़्यादा होते देखकर ए लक्ष्मी तो मारे क्रोध के जल भुन गई। तब ए लक्ष्मी ने एक सांप का रूप धारण कर लिया और ब्राह्मण देवता की तरफ़ आने लगी। ब्राह्मण देवता सांप को आता देखकर डर गए और भागने लगे, पर सांप बनी ए लक्ष्मी ने हरिदास जी का पीछा नहीं छोड़ा। तब उन्होंने अपनी रक्षा में अपने हाथ में पकड़े बाँस को ज़ोर से जो सांप पर मारा तो बाँस के दो टुकड़े हो गए। बाँस के टूटते ही उसके अंदर भरी सारी मोहरें धरती पर गिर गई। इतनी सारी सोने की मोहरें देखकर तो हरिदास जी की आँखें फटी की फटी रह गई। सांप बाँस की चोट से घायल हुआ और झाड़ियों में छिप गया। तब हरिदास जी ने भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का बहुत धन्यवाद किया और बहुत जय जयकार की। उधर ए लक्ष्मी घायल अवस्था में माता लक्ष्मी जी के पास जाती हैं। तब माता लक्ष्मी जी कहती हैं कि देखा आपने, मेरा ही प्रभाव ज़्यादा था, इसीलिए अब मैं हरिदास जी के जीवन में रहूँगी और तुम्हें हरिदास जी के घर से निकल जाना होगा। तब माता लक्ष्मी ए लक्ष्मी को समझाती हैं कि देखो, प्रसन्नता किसी को कुछ देने से प्राप्त होती है, छीनने से नहीं। जब तुमने ब्राह्मण के जीवन में प्रवेश किया वह उदास था, लेकिन मुझे पाते ही उसके चेहरे पर प्रसन्नता आ गई और वह मेरी जय जयकार करने लगा। अब तो ए लक्ष्मी को भी सारी बातें समझ में आ गई थी। हे लक्ष्मी माता, जैसे आपने हरिदास पर अपनी कृपा की, वैसे ही सब पर अपनी कृपा बनाए रखना, सबके घर में खूब धन संपत्ति देना। बोलिए लक्ष्मी माता की जय हो। तपसी लपसी की कहानी। एक तपसी था और एक लपसी था, दोनों आपस में मित्र थे। तपसी तो सदा भगवान की सेवा करता, उनकी पूजा करता और रोज तपस्या करता। लपसी को पूजा पाठ नहीं आता था। वो रोज सवा सेर की लापसी बनाता, भगवान को भोग लगाता, घंटी बजाता, जीम कर चद्दर तान कर सो जाता। एक दिन की बात है, दोनों दोस्तों में बहस छिड़ गई कि कौन भगवान का सबसे बड़ा भक्त है। तो तपसी ने कहा कि मैं बड़ा भक्त हूँ और लपसी कहने लगा कि नहीं, भगवान का सबसे बड़ा भक्त तो मैं ही हूँ। लपसी बोला कि तुम भक्त कैसे हुए? मैं तो सारा दिन भगवान की भक्ति करता हूँ, पूजा करता हूँ, भगवान की तपस्या करता हूँ, तो मैं बड़ा भक्त हूँ। तुम क्या करते हो? तुम तो बस भगवान को भोग लगाते हो और जीम कर चद्दर तान कर सो जाते हो। दोनों लड़ रहे थे। उसी समय नारद मुनि पृथ्वी पर घूमने के लिए आए। उन्होंने तपसी और लपसी को आपस में लड़ते झगड़ते देखा तो उनके लड़ने का कारण पूछने लगे। तब दोनों ने नारद मुनि को प्रणाम किया और अपनी अपनी समस्या बताई। तपसी कहने लगा कि नारद मुनि जी, मैं तो हमेशा भगवान की भक्ति करता हूँ, तपस्या करता हूँ, लेकिन लपसी कह रहा है कि भगवान का सबसे बड़ा भक्त वो ही है।
तब लपसी बोला, नारद मुनि जी, मैं भगवान की पूजा पाठ की विधि नहीं जानता, मंत्र जाप की विधि भी नहीं जानता। बस मुझे तो इतना पता है कि सच्चे मन से सबकी सेवा करो, उसी से भगवान प्रसन्न हो जाते हैं। तो मैं तो भगवान को रोज सवा सेर की लापसी बनाता हूँ, भोग लगाता हूँ और जीम कर सो जाता हूँ। मुझसे जितना हो सकता है सबकी सेवा करता हूँ और मदद करता हूँ। और मुझे लगता है कि प्राणी मात्र की सेवा करना ही भगवान की सच्ची भक्ति है। इसीलिए मैं अपने आप को भगवान का सच्चा और सबसे बड़ा भक्त मानता हूँ। तपसी और लपसी की बातें सुनकर नारद मुनि कुछ देर के लिए सोच में पड़ गए। फिर कुछ देर बाद कहने लगे कि तुम दोनों आपस में मत लड़ो। तुम दोनों में से कौन भगवान का सबसे बड़ा भक्त है, यह बात मैं सिद्ध कर दूँगा। लेकिन इस बात का फैसला मैं कल करूँगा। दोनों को नारद मुनि की बातों पर विश्वास था, इसीलिए दोनों प्रसन्न मन से अपने अपने घर चले गए। अगले दिन जब तपसी सुबह सुबह नदी पर स्नान करने के लिए जाने लगा तो नारद मुनि ने उसके रास्ते में सवा करोड़ की एक अंगूठी रख दी। तपसी ने वह अंगूठी देखी तो उसने सोचा, ये तो बड़ी कीमती अंगूठी है, लगता है किसी की गिर गई है। उसने अंगूठी उठाकर देखा तो देखा वो तो बहुत महँगी थी, करोड़ों की अंगूठी थी। बस तपसी के मन में लालच आ गया। उसने सोचा कि इस अंगूठी को बेचकर मुझे बहुत सारे पैसे मिलेंगे, उससे मैं बहुत बड़े बड़े यज्ञ करूँगा, मंदिर बनवाऊँगा और भगवान की खूब भक्ति करूँगा और अपने आप को भगवान का सबसे बड़ा भक्त सिद्ध कर दूँगा। बस इसी लालच के कारण उसने वह अंगूठी अपने ही पास रख ली और जब नहा धोकर तपस्या करने बैठा तो पैर के नीचे अंगूठी दबाकर बैठ गया। उधर लपसी ने रोज की तरह सवा सेर की लापसी बनाई और वह भगवान को भोग लगाने के लिए जाने लगा। तब नारद मुनि ने उसके रास्ते में भी बिल्कुल वैसे ही सवा करोड़ की एक अंगूठी रख दी। लपसी ने भी अंगूठी को देखा, उठाकर सोचने लगा, अरे ये तो बड़ी कीमती अंगूठी है, लगता है किसी की गिर गई, जिसकी गिरी है उसे कितना दुख हो रहा होगा। उसने अंगूठी उठाई और भगवान के मंदिर में चला गया। मंदिर में जाकर उसने भगवान को लापसी का भोग लगाया और उसके बाद वह अंगूठी भगवान के ही चरणों में रख दी। उसने सोचा कि जिसकी भी अंगूठी गिरी होगी वो भगवान से प्रार्थना करने के लिए मंदिर में तो जरूर आएगा, तो उसे अपनी अंगूठी यहीं पर मिल जाएगी। और ऐसा करने के बाद भगवान को भोग लगाकर लापसी जीम कर वो तो चद्दर तान कर सो गया। शाम हुई तो तपसी लपसी फिर से मिले। तभी वहां पर नारद जी आ गए। तो दोनों नारद जी से पूछने लगे, कहिए नारद जी, हम दोनों में से भगवान का सबसे बड़ा भक्त कौन है? तब नारद जी बोले कि तुम दोनों में से सबसे बड़ा भगवान का भक्त तो लपसी है। तो तपसी तो चिढ़ गया, बोला, नारद जी आप ऐसा किस आधार पर कह रहे हैं? तब नारद जी ने कहा कि सुबह मैंने तुम दोनों के रास्ते में करोड़ों करोड़ों की अंगूठी रखी थी। तब नारद जी ने कहा कि तुमने लालच किया, तुमने वह अंगूठी उठाकर रख ली, इसी कारण तुम्हारी तपस्या भंग हो गई है। और लपसी ने लालच नहीं किया, उसने वह अंगूठी भगवान के चरणों में चढ़ा दी, इस विचार के साथ कि जिसकी अंगूठी होगी वह यहाँ से उठाकर ले जाएगा। इसी कारण लपसी ही भगवान का सबसे बड़ा भक्त है। अब तो तपसी को अपनी भूल पर बहुत पछतावा हुआ। वो तो नारद जी के पैरों में गिर गया और ज़ोर ज़ोर से रोने लगा और कहने लगा, हे भगवान, मुझ पर दया करो, मुझसे गलती हो गई। अब आप बताओ मेरी तपस्या का फल मुझे कैसे मिलेगा? तब नारद जी को उस पर दया आ गई और वो कहने लगे कि जो सारी कहानी कहकर तेरी कहानी नहीं कहेगा, उसकी तपस्या का सारा फल तुझे मिल जाएगा। जो ब्राह्मण जिमाकर दक्षिणा नहीं देगा, जो साड़ी ब्लाउज देकर दक्षिणा नहीं देगा तो उसकी तपस्या का, उसके पूजा पाठ का सारा फल तुझे मिल जाएगा। जो अपने घर में गाय कुत्ते की रोटी नहीं बनाएगा तो उसके पूजा पाठ का सारा फल तुझे मिल जाएगा। दीपक जलाकर हाथ नहीं जोड़ेगा, दीपक से दीपक जलाएगा तो उसकी तपस्या का सारा फल तुझे मिल जाएगा। और इतना कहकर नारद जी वहाँ से अंतर ध्यान हो गए। इसीलिए हर कथा कहानी के साथ तपसी लपसी की कहानी कही जाती है, वरना किसी भी कथा कहानी का फल नहीं मिलता। बोलिए तपसी लपसी की जय हो। अब सुनते हैं कार्तिक महीने के गुरुवार की कहानी। बोलिए बृहस्पति देव भगवान की जय हो। किसी गाँव में एक भाई बहन रहते थे। भाई का विवाह हो गया था, बहन का विवाह नहीं हुआ था। बहन बहुत पूजा पाठ वाली थी, खूब धर्म कर्म करती थी। आए बृहस्पतिवार को बृहस्पति भगवान का व्रत करती। बृहस्पति भगवान उसकी व्रत पूजा से बहुत प्रसन्न थे। गुरुवार के दिन आते और चार लड्डू और चांदी का कटोरा देकर चले जाते। बहन लड्डू तो खा लेती और कटोरा कोठड़ी में रख देती। उस कोठड़ी को किसी को भी खोलने नहीं देती। एक दिन उसकी भाभी ने कोठड़ी खोल कर देख लिया। देखा तो कोठड़ी में जगमग हो रही है। उसने पड़ोसन से कही तो पड़ोसन बोली कि तुम्हारी ननंद कहाँ से लाती है? तो वो बोली, मुझे तो नहीं पता कहाँ से लाती है, पर मैंने कोठड़ी खोल कर देखी तो उसमें चांदी के कटोरे भरे पड़े थे। तब पड़ोसन कहने लगी कि अपने पति से कह दो। तो उसने जाकर अपने पति से कही, पता नहीं तुम्हारी बहन कहाँ से लाती है, कोठड़ी में कटोरे भरे पड़े हैं चांदी के। लेकिन उसके भाई ने अपने पत्नी की बातों पर कोई भी ध्यान नहीं दिया। तो अगले दिन फिर पड़ोसन के पास गई और बोली कि मेरे पति तो मेरी नहीं सुनते। तो पड़ोसन कहने लगी कि दाल का चमचा भात में और भात का चमचा दाल में दे दो। उसने दूसरे दिन दाल का चमचा भात में और भात का दाल में दे दिया। अब उसका पति बोलने लगा कि पागल हो गई हो क्या? तो वो कहने लगी कि पागल मैं नहीं हुई, तुम्हारी बहन हो रही है, पता नहीं कहाँ से लाती है, कोठड़ी में कटोरे ही कटोरे भरे पड़े हैं चांदी के, इसे घर से निकाल दो नहीं तो हमारे भी लोग दोष लगाएँगे। अब भाई अपनी पत्नी की बातों में आ गया, बहन के पास आकर बोला, चलो जीजी मामा के चलें। अब बहन ने सारी बातें सुन ली थी, उसे पता था कि मामा के कैसे लेकर जाएगा। तो कहने लगी कि भाई जहाँ तुझे केले का पेड़ और मंदिर दिखाई दे मुझे वहीं उतार देना।
तो कहने लगा अच्छा ठीक है। उस दिन गुरुवार का दिन था, दोनों चल दिए। तो भाई ने जंगल में जाकर देखा कि केले का पेड़ है, पास में मंदिर है। उसने बहन को वहीं पर उतार दिया। अब उस दिन गुरुवार का दिन था, बहन का व्रत था, तो उसने जाकर केले की पूजा करी, वहीं पर बैठी बृहस्पतिवार की कहानी कही और पूजा करी, आरती करी। तभी बृहस्पति देव वहां पर आए, क्योंकि आए गुरुवार बृहस्पति देव आते थे, उसे चार लड्डू चांदी का कटोरा देकर जाते थे। तो बृहस्पति भगवान आए, उसे चार लड्डू दिए, चांदी का कटोरा दिया, वापस जाने लगे। भाई पेड़ के पीछे छुप कर बैठ गया था, सोचा देखूं तो मेरी बहन करेगी क्या। तो जब उसने देखा कि मेरी बहन ने तो पूजा पाठ करा, उसके बाद बृहस्पति देव आए और उसे चांदी का कटोरा और चार लड्डू देकर चले गए। तो वो पेड़ के पीछे से निकल कर आया, उसने बृहस्पति भगवान के पैर पकड़ लिए। अब बृहस्पति भगवान उससे नाराज हो गए, बोले पापी मेरे पैर छोड़, कुंवारी कन्या पे तू कलंक लगाता है, ये तो मेरे व्रत करे है और इसे मैं सब कुछ देकर जाता हूँ, इसको तो तुम विदा करके भी इसकी फिक्र मत करना। अब वो अपनी बहन को घर वापस लेकर आ गया। उसकी पत्नी दरवाजे पर ही खड़ी थी। जब उसने देखा कि बहन को वापस लिए आ रहा है तो देखकर बोली, इसे फिर वापस ले आया। तो वो अपनी पत्नी पर नाराज हो गया और बोला, मेरी बहन से कुछ मत कहना, मेरी बहन तो बृहस्पतिवार के व्रत करती है और बृहस्पति भगवान इसे चांदी का कटोरा देकर जाते हैं। उसकी पत्नी को गुस्सा आ गया, बोले मैं भी देखूंगी इसके बृहस्पति भगवान को। तो सारे नगरी में जाकर बोलाई कि सारे अपने अपने बच्चों को लेकर मेरे घर आ जाना, मेरी ननंद बृहस्पतिवार के व्रत करती है, सबको चार चार लड्डू और चांदी का कटोरा बांटेगी। अब तो बहन ने सुना, उसे बड़ी चिंता हुई। बहन तो एक टांग पर खड़ी हो गई, बृहस्पति भगवान से प्रार्थना करने लगी, बृहस्पति भगवान मेरी लाज रखो। तीन बार उसने बृहस्पति भगवान से प्रार्थना की। बृहस्पति महाराज आए, सबको चार चार लड्डू और चांदी का कटोरा देके चले गए। हे बृहस्पति भगवान, जैसे आपने उस लड़की की लाज रखी, सबकी रखना, कहते सुनते हुंकारा भरते सब पर अपनी कृपा बनाए रखना। बोलिए बृहस्पति भगवान की जय हो, विष्णु भगवान की जय हो। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। धन तुलसी पूरण तप कीनो, शालिग्राम बनी पटरानी नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। जाके पत्र मंजरी कोमल, श्रीपति कमल चरण लपटानी नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो।
कौन से महीने में बोई रानी तुलसा, कौन से महीने में हुई हरियाली। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो हरि की पटरानी, नमो नमो। कौन से महीने में हुई तेरी पूजा, कौन से महीने में हुई पटरानी। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो। आषाढ़ मास में बोई रानी तुलसा, सावन मास में हुई हरियाली। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो हरि की पटरानी, नमो नमो। कार्तिक मास में हुई तेरी पूजा, मंगसिर मास में हुई पटरानी। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो हरि की पटरानी, नमो नमो। धूप दीप नैवेद्य आरती, पुष्पन की वर्षा बरसानी। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो। छप्पन भोग छत्तीसो व्यंजन, बिन तुलसी हरि एक न मानी। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो हरि की पटरानी, नमो नमो। जो कोई तुलसी जी को सवेरे गाए, श्री कृष्ण के दर्शन पाए। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो हरि की पटरानी, नमो नमो। जो कोई तुलसी जी को दोपहर को गाए, खीर खांड के भोग लगाए। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो हरि की पटरानी, नमो नमो। जो कोई तुलसी जी को सांझ को गाए, श्री कृष्ण जी की आरती उतारे। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो हरि की पटरानी, नमो नमो। जो कोई तुलसी जी को रात को गाए, श्री कृष्ण के चरण दबाए। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो हरि की पटरानी, नमो नमो।
सभी सखी मैया तेरो यश गावे, भक्ति दान दीजो महारानी नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो। हरि की पटरानी नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो। बोली तुलसी माता की जय हो।